नमस्कार बच्चों मेरा नाम है रन्विजाए और मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल जै महादे विद्याकुल में तो जल्दी से बच्चे जुड़ जाएं और फिर उसके बाद हम शुरू कर देते हैं आपकी क्लास तो जल्दी बच्चों आजाओ और वीडियो को लाइक कर देना क्लास शुरू करने से पहले हाँ तो कौन-कौन से बच्चे आ चुके यहाँ पर मनोज कुमार चुरसिया यूश वर्मा तरुन यादव अमन सिंग आरवी अमन सिंग दुबारा चलिए भई सभी सभी का स्वागत है सभी को नमस्कार नमस्ते नमस्ते आमन नमस्ते donc राजे इस कुमार हेलो राज मौर्या हेलो सभी का स्वागत है भच्चों सभी बच्चे जल्दी से जुड़ जाएं और हाँ वीडियो को लाइक और शेर कर दें क्लास में शुरू करता हूं आपकी तो आज का जो टॉपिक है आपका बच्चों वो है प्रमे 6.2 जो की अध्याए 6 से लिया गया है अध्याए 6 का प्रमे 6.2 हम करने जा रहे हैं प्रमे 6.2 एक पिछली क्लास में क करूंगा मैं उसकी ठीक है NCRT में पूरी तरह आपको पता नहीं चलता क्या हो रहा है सभी का नमस्ते लेलिया मैंने सभी का सवागत है जल्दी बच्चों जुड़ जाओ यहां पर क्लास बहुत इंपोर्टेंट है चैप्टर बहुत इंपोर्टेंट आप जानते हैं तो ब अब गुड़ आफ्टर नगी तो सीजर कहां देखो देखते रहां कि कमेंट है अपने है अब यह अब नहीं है और कुछ भी लिखाया पीछे नमस्ते लिए नमस्ते लिया मैंने आपका मैंने कहा नमस्ते आप बिलकुल चिंदा ना करें और कौन कोन आ गया यहां पर तरीका जिस तरीके साब को चीज़े याद रहें पता तो आपको किताब से भी चल जाता आप याद कर सकते हो बात बन जाएगी लेकिन सिर्फ और सिर्फ याद करना सब कुछ नहीं है चीजों का कॉंसेट ना मालूम होना तो मज़ा नहीं आता जैसे हमने इच्छी ग्लास में प्रमे पड़ा उस प्रमे में हमने देखा कि कुछ चीजें कुछ कॉंसेट थे नाइंद के उनके अधार पर उसे सिद्ध किया गया था ठीक है तो उन चीजों को याद दिला था तो चलो शु पहले जो प्रमे थी वो ये थी कि अगर इसके समानतर को रेखा खीची जाती है तो इन दोनों भुजाओं को ये समानतर पात में बाड़ती है यानि कि अगर इसका नाम A है इसका नाम B है और इसका नाम C है और ये D और ये E है तो यहाँ पर कहा गया था कि AD बट्टे में BD बराबर होगा AE बटे में C, ठीक है?, पहले हमने ये पढ़ा था, यहाँ पर उसका उल्टा, यहाँ पर कह रहा है जा आपको AD बटे में BD, बराबर AE बटे में C, दिया हुआ है, तो यह सिद्ध करो कि यह इसके समानतर है, हमें यहाँ पर सिद्ध करना है, कि यह रेखा जो DE आपको दिख रहा होगा ठीक है तो अमीद करता हूं बात आपको सौंझ में आरी है यहां पर आपको दिया है द्यान से सुनना कि त्रहुज की दो भुजाओं को एक यंपात में विभाजित करती है तो तीसरी समांतर होती है यह सिद्ध करो तो एक यहन पाते भाजित करती है मतलग AD बट्टे में BD ठीक है यह क्या हो रहा है AD बट्टे में BD यह बराबर दिया हो किसके AE बट्टे में C ध्यान से सुनना यह बराबर आपको दिया हुआ है ठीक है अब समांतर के सिद्ध करें समांतर के हमें एक रचना करनी पड़ेगी यहां पर वह रचना पता है क्या है वह रचना यह है कि हम एक रेखा यहां पर खीच लेते हैं दूसरी यह हमने यहां पर एक दूसरी रेखा खीच ले जिसे हमने लिए यहां पर लिख लेना उसके बाद हम क्या करेंगे आगे अब चुंकि हमने जो रेखा है डी इडैश यह समांतर खीची है किसके बी-सी के मैं लिख देता हूं चलो यहां पर हमने बी-सी समांतर डी-ई-डैस खीचा ठीक है यह समांतर हमने माल लिया कि डी-समांतर नहीं है हाला कि D हमें समांतर सिद्ध करना है तो इसमें हम बिल्कुल वही method यूज़ करते हैं जो हमने first chapter में किया था याद है first chapter में हमने क्या method यूज़ किया था हमें सिद्ध करना था कि root 2 एक अब परिमे संख्या है तो हमने इसके विप्रीत इसे मान लिया था यह परिमे संख्या है और फिर हमने इसे परिमे संख्या की तरह treat किया ठीक है लेकिन हमने देखा परिमे संख्या की तरह जब हम इसे treat करते हैं तो यह आगे हमारी conditions जो है परिमे संख्या के लिए उसको satisfy नहीं करता उन शर्तों वो शारी शर्ते इस पर लागों नहीं हो रही तो इस आधार पर हमने कह दिया था इसका मतलब अब परिमे संख्या है हमने गलत एजियूं कर लिया था गलत मान लिया था यहां भी वही कर रहे हम यहां हम क्या कर रहे हैं हम माल लेते हैं इसके समान्तर नहीं है, वह है इसके समान्तर नहीं है। यो है आखर हमने ने-गर समान्तर खीच से अब लिखेंगे परमे 6.1, जो कि पिछली परमे थी थिल्स परमे है जो ड्सकास, समाननपार में बाटेगS evolving, ठीक है तो अन्य दो भुजाओं को सब्सक्राइब यह कौन सी रेखा T E डैश क्योंकि हमने इसी को खीचा है तो हम क्या कहेंगे हम कहेंगे A D बट्टे में B D बराबर है A E डैश और यहाँ पर E यहाँ पर C E डैश ठीक है तो E डैश के साथ हमने E डैश के साथ अन्पात को देखा तो A D बट्टे में B D बराबर A E डैश और E डैश C यह होगा पर में 6.1 एक में यही कहा गया कि अगर आप समानतर रेखा खीचते हो तिर्मुजगी किसी भी भुजा के तो अन्य दो लिखेंगे see you next class ओके निशान सिंग चलो भई जो क्लास लेने में इंट्रेस्ट है जल्दी सी जल्दी मुझे जवाब देते रहना वस फिलहाल तो मैं इस पहले बताओ फिर कोई डाउट होगत मैं जरूर पूछूंगा ठीक है तो यहां पर ध्यान देना और दरदर की बाते मत करना कमेंड में ठीक है आपस में ध्यान से सुनना तभी आप समझोगे बात को ठीक है तो दी थिए थिए हमने समानतर खीचा बीसी के तो हमें पता है तो एक बात बताओ ये भी AD बट्टे BD है ये भी AD बट्टे BD है तो ये और ये एक ही चीज के बराबर हैं तो ये दुनों आपस में बराबर होंगे नहीं होंगे तो मैं कह सकता हूँ समीकरण 1 तथा 2 से समीकरण 1 तथा 2 से आपको मिलेगा AE बट्टे CE बराबर है AE और CE बताओ बात समझ में आ गई यहां तक कोई डाउट किसी को अब यहां तक मुझे बताओ भी जल्दी से किसी को कोई डाउट है कोई डाउट हो तो मैं क्लियर करूँ कि नो चलो अब पिछोली क्लास में यहां तक कोई डाउट में अब पिछली क्लास का एक उन्व box याध करेऊ यहां पर मेंली यही सिद्ध करना है आपको कि जो E है और E' यह एक ही पॉइंट है यह दो अलग-अलग पॉइंट नहीं है दो अलग-अलग बिंदू यह नहीं है अगर यह आपने सिद्ध कर दिया कि एक ही पॉइंट है और तो क्या होगा कि D E' को में इसके समानतर खीचा था और यह E क्या हो जाएगी संपाती हो जाएगी एक दूसरे पर आने वाली रेखा हो जाएगी तो वह कॉंसेप्ट क्या था ध्यान से याद करो बोर्ड के एक्जाम में 101 नमबर कैसे लाएं गुरुजी असंभाओ 101 नमबर देखो बोर्ड के एक्जाम में 101 नमबर लाने का एक सिंपल तरीका है लेकिन थोड़ा सा क्या है कि आपको चलाकी दिखानी पड़ेगी इसमें थोड़ी समझदारी भी नहीं तो आफ़स सकते हैं बोर्ड के एक्जाम में 101 नमबर लाने का तरीका यह है कि आपको पता करना पड़ेगा कि आपका पेपर कहां चेक हो रहा वहीं पहुंचना पड़ेगा वहां पहुंचके आप ये काम कर सकते हैं बाकी आप समझ सकते हैं कि इशारा काफी है समझदार के लिए अघट्र एक नमबरية अगर हैंड रैट्नीक पर पीपर होता है समझर है आप एको बैरी बात पार नहीं जाते एक्स्ट्रा कभी नहीं मिलता पेपर नियानविगा कर दिया जाता है जब भी राइटिंग का नंबर देना हो अब सुनो आगे कि किसी टीचर को ना पता हो अलग बात है वो गलती से कर दे यहां सो प्लस एक कर दे वह राइटिंग के लिए एक नंबर जोड़ ले तो यहां अब सुनो क्या करोगे पिछली क्लास मैंने आपको एक कॉंसेट्ट बताये था वो था एक एड करने का यहां पर क्या करो यह जो एई और डैश आ रहा है ठीक है इसको एसी बना दो एसी तो बन सकता है ना अगर एई में मैं सी जोड़ दू तो एसी बन जाएगा और बनेगा नहीं बनेगा यह बताओ बनेगा नहीं बनेगा यह बताओ अ है नूर अलगा बंदा ठीक है बहुत बढ़िया ले आया होगा कोई हाँ यही तरीका एक्जामनेकों धमका कर मिलेगा वहां पहुंच जाना देखो धमकाने से फाइदा नहीं होगा वहां पहुंच जाना वास सामने जो होता है साथमने होता है 9th class कब जलेगी, 9th class जल रही है, तुम्हारी class जादा चल रही है, तो 9th class जल रही है बैठके, ठीक है, अच्छा सुनो भई, point पर आ जाओ, तो A को A C बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, A में C जोड़ना पड़ेगा, यहां पर A है, A में C कैसे जुड़ेगा, एक बात ध्यान रखना, यह जो C है ना नीचे वाला, इसमें हम A जोड़ते हैं, तो A C बन जागा, तो C में A जोडने के लिए C को उपर ले आओ, ठीक ह ठीक है, तो अब क्या करूँ, इसको पलट लेता हूँ मैं, C E बटे में A E, बरावर C E डश, A E डश, उसके बाद, उसके बाद क्या करूँ मैं, एक जोड़ दूँगा दोनों तरफ, तो C E बटे में A E, बरावर C E डश, देखो कली चीज़ एक्स्प्लेन करीए, तो कल की क्लास अगर आपने लिए है, क्योंकि मैं ऐसी पड़ा ही विश्वास रखता हूँ, जिसमें आप रेगलर मेरे पास आ रहे हो, और रेगलर आ रहे हैं तो इस दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि टॉपिक मैं बीच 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 पूछा था कि आप हर चीज पूछो पूर जो कल बता दिया, वो कल की कल की क्लास में मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बट्टे में एई हो जाएगा, बराबर सी इडेश, यहाँ पर बट्टे में एई डेश, एलसीम लिया है मैंने, तो यहाँ भी एई डेश हो जाएगा, एलसीम लेने बाद, तो समझने की कोशिश करना आपको समझ में आ जाएगा यह अब इसको फिर से वापिस पलट लो इसको फिर पलटता हूं मैं यह हो जाएगा ए बट्टे में एसी बराबर यहाँ पर है नीचे तो एक जैसा हो गया तो इसे काट दो इसी लिए इसका मतलब यही निकला ना कि ए क्या है एक ही बिंदू है बताओ सवह में आया नहीं मंदारी से बताना सवंच में आया नहीं अ कर चलो बई जल्दी सवाव सौल में आया नहीं आया तरुन यां दो जोड़ों कोई दिक्कत थोड़ी है तरुन आप चाहो तो दो जोड़ सकते हो ठीक है बस दो जोड़ों की तो पता होगा हम देखो दो ज़ोड़ों बाद क्aty breaks Не अमुझे तो नहीं मालूम आप देखना कुछ आ जाये तो क्या पता कुछ पला औ का हम जाया आ खीक है आई एफ मोटिवेशन बढ़ी हाँ चलो बढ़ी है समझ में आ गया और हाँ किसी को ना आया तो मैं एक बार थोड़ा सा और बता देता हूं इसके बारे में कि हुआ क्या है देखो फिर से देखो यह जो है आई बट्टे बडी बरावर एई बट्टे सी दिया हुआ है आपको सीद करना कि यह समांतर है तो हमने क्या किया हमें नहीं माल लिया कि चलो यह समांतर नहीं है तो एक रेखा समांतर खीच लेते हैं अलग इससे डी कॉमन रखे जब यह समांतर है तो इन दोनों रेखाओ को क्या करेगी है समांतर नहीं बाट्टे यह तो हमने लिख लिया एडी बट्टे बीडी बट्टे बीडी हरी वाली रेखा जो हमने खीचे तो हम उसके हिसाब से देखेंगे और एई डैश यहां तक और सी यह हो गया अब पहले हमें यह दियावा कि इडी बट्टे बीडी इसके बराबर है और हम ने निकाला आइडी बट्टे बीडए इसके बराबर होना छाए तो इसका मतलब यह ऊपर आला किसी तर lorsqu रий तो हमें पता क्या मिलता हमें क्या तो EΔE देश बराबर मिलेगा। और जब एक उडिय के रापर ही खीची है। अलग नहीं है? यानि कि अलग कोई रेखा एकजिस्टी नहीं करती इससे. ठीके जब आपने अलग भी बनाया, वह उसी परा के बात बन रही आ रही है. ठीके, आगे देखो। तो हमने इसको किया कैसे hi를 guy करने के लिए हमें क्या किया हम सी को कारें के लिए अगर हम सी में कुछ जोडें क्या जोडें gained units और see dash में अगर a- जोडें तो भी ac सीडाय का चोड़ोगे तो भीसी बन जाइगा यह तो हम क्या क्या है C और C'dash में A और A'dash respectively जोडने के लिए हमने क्या किया इसको उल्टा किया पहले C کو उपर लेकर आया जो कल बताया था आपको C को उपर लेकर आया फिर मैंने एक जोड़ दिया अब एक जोडने पर क्या होता है पता है किसी भी fraction को क्या कहते है हिंदी में आपकी तो फरे किसी भी भिन जोडते हो तो पता क्या होता है उसका हर उसके एंश में जुड़ जाता यह बात ही याद रखना आ सीAD-वके department किसी भी भिन में किसी भी भिन्न में आगर एक जोड़ते हो तो सब्सक्राइब एक जुड़ जाता है आपको फिर जाने कि 11 बट्टे 6 हो जाएगा तो पहले देखो 5 बट्टे 6 था, 5 में 6 जुड़ गया बस 11 और नीचे देखो 6 का 6 ही है, यह हमेशा होता है, क्योंकि LCM लेते समय, जब LCM आप लेते हो तो यहां नीचे 6 लाने के लिए उपर भी 6 लिखना पड़ता है, ताकि इनको जोड़ लाओ, इसलिए नीचे 6 लाते हो, तो बिल्कुल वही किया मैंने, यह देखो हमारे पास AE बट्टे C, AE ड़स, C था, हमने इसको पहले पलटा, क्योंकि हमें AE और AE बराबर लिखना है, तो नीचे वाला काटना है, तो हमें C में AE जोड़ना था, तो C को उपर लेकर आया, यह यहां, जैसी एक जोड़ा, C में AE जोड़ गया, यह उसका हर जोड़ गया, देखो, मुझे लगता है, यह बात आपको हमेशा याद रहेगी, और 2 क्योंनी जोड़ा, यह भी समझ में आ गया हो, किसी ने पूछा था, हाँ, हर उपर जोड़ जाता है, बहुत बढ़िया, ठ चाहरा है, तो यह concept याद रखना, हमेशा कि एक जोड़ देना, और एक घटाने से क्या होगा, अंश में से हर घट जाता है, यह भी ध्यान रखना, एक घटाने से हर घट जाता है, गढ़र कि कुछ सिद्ध होता है, तो आपर वह concept भी अपलाई कर सकते हो, यह बहुत basic चीज तो उमीर करता हूं यह पर में अपको सँन्ज मैं आ अगे होगी उधारन देख लेते हैं एक उधारन है हमारे सामने अच्छे यह ने वह झाता हमने किया था नहीं किया था नहीं जलिली बताओ उधारनी यह कल हमने किया था या नहीं किया था इस एक आँ तीक है कोई दिखकर नहीं वहात ही समझता हूँ इतनी गलती तो समझता हूँ टाइपिंग गलती हो जाती है टी के वगल में आ रहाता है मुझे भी मालूम है सुमित कुमार मतलब किसी न आपको कहा कि इसको विरोधा भास वीदी से हल करते हैं तो वही चीज मुझे पूछ रहे सुमित कुमार मैंने इसे विरोधा भास वीदी से हल किया है अपने समझा नहीं मुझे लगता है बस हर चीज के लिए शब्द दे के बताना जरूरी नहीं होता इसको मैंने विरोधा भास वीदी से हल किया जैसे अभी मैंने उधारन दिया था यह पहले अध्याई में भी क्या था हमने विरोधा भास विदी से हल किया था उसमें भी हमने क्या किया था root 2 को परिमे सिध करना था हमने उसे परिमे मान लिया था बाद में विरोधा भास हुआ था ऐसी हमने कोई अलग रेखा मान ली देखो यह विरोधा भास ही है ना कि हमने मान लिया कि इस रेखा से अलग हमने कोई रेखा खीची ठीक है जो कि इसके समानतर है और बाद में हमने यह पता चलता है कि अलग तो कोई रेखा एक्जिस्ट ही नहीं करती वो तो यही रेखा है क्योंकि E और E डैश एक ही बिंदू है वो कॉंसाइड करते हैं समझ रहे हो तो विरोधाभास विदी ही है यह ठीक है कि यह ठीक है अपने सुना होगा कहीं वि रृधाभास विदी से इसे हल कर सकते हैं वही किया है मैंने ऐ समझ में आ गई या नहीं चलो बढ़िया है तो आगे बढ़ें इस प्रश्ण को हमने किया था ना किया था तो इस प्रश्ण के आगे अगले प्रश्ण के और बढ़ते हैं एक दूसरा उधारण था हमारे पास वह यह ठीक है समानतर है ठीक है देखिए आकरिती आखरिती तो इसमें ही ने लेकिन कोई बात नहीं बवा बना देता हूं आ और जिक है यह क्या है आपका संब्लम चत्रभुजे यह लिख लेते हैं यहां ब यहां सी यहां डी आज समानतर भुजाओं AD और BC A समानतर बुझा यह हैuing AD बिल्कुल ठीक अट्र ने क्रमशक बिंदू E का एक तो समयनतर तब यह समानतर होंग समलम चैतर भूझ कर बामचल benefit अर अनलब अ दो यह कम से कम एक जोड़ा सम्मुख भुजाओं का समांतर हो ठीक है एक यूग में कम से कम समांतर हो सम्मुख भुजाओं का तो यह तो असमांतर भुजाओं का यूग में है एक ही यूग में बचा सम्मुख भुजाओं का तो यह क्या है समांतर है निकि AB DC के समांतर एक तो यह दि आपको दी हुई है ठीक है अब आगे इस सम़लम कहा गया तो उसको यह सही समांतर हो गया इसको लिया समांतर भी के वह ले लिया हमने अब क्या बचा है देखी आकरती देखनी है आपको आपक्रती को अगे देखता हूँ तो दर्शान है आपको कि a बट्टे bf बराबर है नह करना है देखो मुझे में पहले किस नहीं क्या है क्या नहीं है बस ध्यान से सुनना को कैसे करते हैं बिल्कुल जीरो से यहाँ देखते हैं कोई बात नहीं इसमें मैं हर question करने के लिए कोई नो कोई तरीका कोई बता हर question नहीं मतलब उस तरह के similar जितने भी question आएंगे न उसमें वो आप तरीका follow करना आपकी सोच ना बदल जाए तो कहना देते हैं मैं guaranteed कह सकते हूं अगर class आप regular लेते हो तो इस chapter को करने बाद आपकी सोच बदल जाएगी इस chapter के बारे में बस अब ध्यान से देखो अच्छा पढ़ाने का मतलब चिलाना नहीं होता ठीक है कि मैं चिला के बोलो तभी आप कहो कि यहां अच्छा पढ़ा है सर ने शांती से ध्यान से पढ़ो क्योंकि senior classes सिर्फ शांती से ही पढ़ती हैं बच्चों को ठीक है शोर और जोस में बोलना ज्यादा पसंद आता है लेकिन थोड़े समझदार थोड़े sincere बनो ठीक है तो be a sincere इस्टुमेंट डीसी समांतर यहां यह कंक्लूजन है मनोज चौरसी है बिल्कु सही कहा तो सिद्ध करने में वैसे पहले स्टफ हमारा यह मनोज कुमार चौरसी ने पहले स्टफ बता भी दिया है देखो एक बात यह कि जब एक ही रेखा के समांतर दो रेखाएं होती है ना यह 9th class में आप एबी और एफ स्टफ एबी एफ नहीं एफ और डीसी यह समांतर होंगे जो कि इन्होंने कहा मनोज कुमार चौरसी ने डीसी एफ बिल्कु सही कहा तो हम कह सकते हैं जो सिद्ध करना वो लिख लेता हूँ मैं पहले ठीक है अब यहां पर एफ समांतर डीसी हो जाएगा ठीक है इसका रीजन क्या लिखोगे इसका रीजन लिखोगे चुकि एक ही रेखा के समांतर मतलब एबी रेखा है दोनों उसी के समांतर है ठीक है यह इसका रीजन लिखोगे सब कि लlezмо कि या और जिटने जो से जिटनी मेंने से बढ़ा सकते हैं तो हमारी पूरी टीम आपके लिए बहुत मेनित करती है बागी इस्टाइल होता अपना पढ़ने काम का अलग स्टाइल है साइंस पढ़ने का अलग स्टाइल है ठीक है अ कि बाखी को डाउट होता बता सकते हैं अगर मोहित गहलोत के घर में आज अच्छा खाना बना इन्वाइट कर रहे हैं सबको क्या बात है इतना बढ़ीए खाना चलो बढ़ी आगे चलें तो अब क्या करेंगे हमें यहां पर यहां पर हम एक रेखा खीच लेते हैं देखो यहां से यहां तक पहुंचने के लिए हमें एक रेखा चाहिए कैसे पहुंचेंगे वहां से यहां तक देख लेते हैं ठीक है, हम यह रेखा जैसी खीसते हैं, क्योंकि EF DC के समानतर है, इसको रख लो, इसको नाम रख लो कुछ, नाम क्या रख लें, EF G रख लेते हैं, ठीक है, G नाम रख लेते हैं, अब यह आप देख रहों कि EF समानतर है DC के, ठीक है, EF यहां पर क्या है DC के, समानतर है, तो तो इसकी वज़े से क्या हो जाएगा, यह जो A है, A, बटे में, जो हमें सिद्ध करना, उसके हिसाफ से लो हमें सिद्ध यह करना, A बटे में ED, यह किसके बराबर होगा, यह किसके बराबर होगा, A, G बटे में, C, G, यह किसके बराबर होगा, A, G, बटे में, C, G, कोई डाउट किसी को किसी कोई डाउट गाइड में और कुछ लिखा है अरे हिमंद गाइड मत बताओ मुझे यहां से मैं गाइड से पढ़के यहां नहीं आता पढ़ाने मैं आपको समझाने के लिए जो मुझे लिखना पढ़ेगा मैं लिखता हूँ मुझे जो कुछ भी लिखना होता है कि आप conceptually हर चीज को समझें तो चीज समझें गाइड में कुछ भी लिखा हो आपको मेरी बात समझ में आ रही है नहीं आ रही मैं हर एक चीज रीजन देके यहां पर बता रहा हूँ मेरी बात समझ में आ रही है ना आपको हाँ थेल्स पर थेयरम लगा दीजिए लगा दिया मैंने थेल्स थेयरम में लगाया इस त्रिपुज में A, D, C में चुंकि ये रेखा इसके समांतर है तो E, G भी समांतर हुई D, C के अब ये समांतर हुई तो A, B, D A, E, D यानि के E, D बराबर होगा A, G बटे में C वो थेल्स पर लगाने से हो गया ठीक है बात समझ में आ गई अब इसको मैं क्या कर देता हूँ पलट देता हूँ एक बार पलट दो उसके बाद आगे देखने क्या करना है या छोड़ो पलटता नहीं मैं पलट के मैं इससे directly कर सकता था इसमे आ जाता लेकिन फिर भी आप एक काम करे एक और समझ sa इस वाले त्रवूज εκस की बात करूँ तो वहाँपर देखो क्या होगा ध्यान समझना इस त्रवूज में फिर से क्योंकि E F A, B के भी समानतर है जो की दिया ही है आपको डारेक्टली तो यह जो GF है यह AB के समानतर होगा जब GF AB के समानतर है तो इस वाले त्रिभूज में क्या होगा इसके बटे में यह यानि के आप कह सकते हो CG बटे में AG बराबर CF बटे में लिखूं यहां पर क्या लिखा आये जो सीद्य करना है यहां पर FC लिखता हूं वह सी बटे में लिए ये देखो इस दूसरा समीकरण बनने गया दूसरा समीकरण अभी मत बना एक काम करो इससे इसका एक step और कर लो, वो ये कर लो, व्यूत्क्रम ले लो, इसका व्यूत्क्रम लेने के बाद क्या हो जाएगा, ag बटे में, cg, बराबर, ये हो गया आपका, df बटे में, df बटे में, fc, ठीक है, ये ले लो, समीकरण दो, और अभी आप ध्यान से देखोगे, अभी आप ध्यान से देखोगे कि ये, ये और ये देखो, एक ही है, यहाँ भी ag बटे में cg आया, ag बटे में cg, और यहाँ भी देखो ag बटे में cg, कैसे आया है मैं आपको बता देता हूँ, इस वाले तिर्भूज में क्या था अब चित्र को देखो ध्यान से AE बट्टे में DE बराबर AG बट्टे में C ठीक है और इस वाले तिर्भूज की बात करो तो CG बट्टे में AG बराबर FC बट्टे में B तो बस इसको उल्टा किया तो यहां भी क्या हो गया AG बट्टे में CG बराबर BF बट्टे में FC ठीक है और यहां पर AG बट्टे में CG पहले से इसके बराबर है तो यह यानि कि AE बट्टे में DE बराबर हो गया BF बट्टे में FC के तो यहां पर देखो वही हुआ है पहले था AE बट्टे में DE या ED बराबर AG बट्टे में CG ठीक है यह तो सीधा सीधा था इसमें कुछ करने के जरूबत नहीं है दूसरी तरफ त्रिभूज आपको बस उल्टा दिख रहाता है ठीक हला कि हम डेक्टली भी लिख सकते हैं लेकिन आपको सौंज में ना आए इसलिए मैंने आपको क्या बोलूँ वही मनोज कुमार चरसिया बताओ कुछ पूछ रहे हो क्या अचा सेम टूसम लिखा है हाँ तो फिर मैं गाइड से पढ़ा रहा हूं बहुत बढ़िया हां हेमन बढ़िया प्रूफ सम आउट ट्राइंगल हां मैं प्रूफ कर दूगा बिलकुल आपने कहा आप जो जो कहो मैं करता जाओंगा चींता ना करो मैं सीरेल में पढ़ानी को जाए एक काम करता हूं मैं यही कर लेता हूं जो जो आपको होगे वही पढ़ाता चला आता है तो फिर आप प्रेक्टिस करो बैठके रिकॉल तो करी रहा हूं हाँ बिल्कुल हिमंत गाइड में सेम टू सेम होगा हो सकता है बिल्कुल सेम हो चलो आगे चलो बच्चों कि तो चलो कोष्चन में क्या कहा गयता देख लो a b c d e, a a d, a b d c c के समांतर है क्योंकि उसने खुद कहा था कि अज समांतर भुजाएं a d और b c है देखो इस कोने लिखा वाए अज समांतर भुजाएं a d और b c है ठीक है और इस पर ये है A D और B C और इस पर बिंदू E और F लिए गये हैं यानि कि A D पर E और B F पर F आपको सिध करना है कि A E बटे में D बरावर F B F बटे में F C लेकिन प्रॉब्लम यह कि एक तिर्भुज नहीं है चत्रभुज है तो कैसे करोगे तो हम इसमें तिर्भुज आनि कि वर्टेक्स को दूसरे वर्टेक्स से मिलाएंगे सम्मुख जो यहां पर आपके शीर से हैं उसको मिलाएंगे कोई भी चाहें आप इसे मिलाओ चाहें इसे मिलाओ आपकी बात बन जाएगी इस त्रिभुज की बात करें तो A E बटे में E D बरावर A G बटे में F C तो इस तरफ भी ए घ बट्टे में जी सी बराबर है दी एफ बट्टे एफ सी के बराबर हुआ है नहीं हुआ कोई डाउट किसी को किसी कोई डाउट हो तो बताओ कि चल्दी से बताइए बच्चों किसी को कोई डाउट हो नो डाउट प्यूश्वर में वीडियो एक बार दुवारा देख ले ना हर चीज बताई गई है यहां तक क्लीर है तो यहीं तक है कुश्ष कलिसे चाना है चलो आगे चलते हैं कि शाइन्स की क्लास रात को नो बजे होती है लेकिन आज नहीं होगी साइन्स क्लास आपकी शुक्रवार शनीवार रव्यार को होती है प्यूश कोई दिक्कत तो नहीं प्यूश मुझे लगता आपको समझ में आ गया होगा देखो फिर से देखो अगर नहीं समझ में आया तो मैं एक बार बता देता हूं थोड़ा सा यहां पर क्या था यह चत्रभूज है ठीक है और यहां पर एक रेखा समांतर दे हुई है यह यह तो क्लीर हो गया था अब करना आपको इसके बट्टे में यह बराबर इसके बट्टे में यही इसके बराबर नहीं इह क्यों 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 यहां भी त्रिभुज बन रहा है देखो यह त्रिभुज और यहां जो त्रिभुज बन रहा है इसमें इसके समानतर यह रेखा है ठीक है देखो इस रेखा के समानतर यह वाली रेखा है इस त्रिभुज में इस त्रिभुज में ठीक है दूसरी तरह इस वाले रेखा के समानतर ये वाली रेखा है ठीक है कोई डाउट हो तो बताओ इंगलेस्स इंगलेस्स क्लास चलो कि बात कर लेते हैं टीचर से वैसे रोज करना थोड़ा सा मुश्किल है बच्छे हो अस्तथा की वजह से थोड़ा सा मुश्किल होगा ठीक है अब इस कोश्चन को देखते हैं इस कोश्चन को समझनी कोशि Hazara ध्यान से वहां प्योश क् तो Nea युझका हुआए और यहां पर पी एस्टी बर्याबर यह यह कौन को इसके बरावर दिया हुआ है ठीक है तो यहां पर सिद्र करना है कि प्कुर एक संद्वी बाहुत प्रिभुजह है पीक्यूर क्या है एक संदीव वाहू त्रिभुज है इसके लिए आपको सिद्ध करना पड़ेगा पीक्यू बराबर पी यार बस और यह कैसे सिद्ध होगा वो देख लेते हैं और बहुत बढ़िया चलो बहुत सबका क्लियर हो गया बहुत अच्छी बात है ठीक है राम राम भए कि राम राम एस कीति सटीद नाम भी बताव कैसा कैसा रखा हुआ है चलो क्लियर है एक-दम तो बढ़ते हैं आगे यहां पर क्या करना आपको यहां पर आपको लगो इसमें दूसरी प्रिमेडा प्रयोग है, psikt2, q बराबर आपको pt r क्यग यह क्या दिया है यह तो दिया है आपको, यह दिया है अप-गो मैंने जब यह दिया had ps समान अनुपात में क्या हो रही है यह विभाजित हो रही है तो यह समान अनुपात में विभाजित होने का मतलब क्या है कि st qr के समानतर होगी तो चूंकि ऐसा है इसी लिए ऐसा होगा कि st जो है वो समानतर होगी किसके qr के ठीक है अब चूंकि st qr के समानतर है तो यहां पर कोंड pst यहां पर कोंड pst प्राबर है किसके qr के प्राबर होगा अब दूसरी तरफ जो आपको दिया है कोंड pst वो बराबर दिया है कोंड पी आर क्यू के आप देखरों दोनों ही पी एस्टी के बराबर हैं दोनों ही पी एस्टी के बराबर है ये पी क्यू आर भी पी क्यू आर भी और पी आर क्यू भी पी आर क्यू तो बराबर दिया हुआ है पी एस्टी के और पी क्यू आर बराबर क्यू होगा क्यूंकि हमें पत कोड के बरावर जितने भी कोड होते हैं सभी आपस में बरावर होते हैं ठीक है कोई डाउट हो तो बताईए शेकर आइटी सलो बढ़ी है एस आइटी ये शेकर आइटी बहुत बढ़ी है याद रहेगा मुझे चलो तो आगे चलें एक मिट देना बच्चों मुझे बस यह कुशन हो गया होगा मेरे खाल में आगया होगा अब आपको देखो मैं पहले बता ही दूँ आपको यह कौण के बरावर है इसका मतलब यह त्रिभुज क्या होगा संदिवात्रिभुज होगा क्योंकि सम्मुक को को के सामने की बुजाएं सम्मुक को नहीं मतलब बरावर को के सम्मुक बुजाएं आपस में क्या होती है ब कोश्चन को देखो और कोई दिक्कात बताना आपके हूँ कर दो और कोश्च झाल झाल अच्छा वोईस नहीं आरदे चलो ठीक होगा वोईस आ गई होगी हाँ दो बच्चो मैं के रता बिल्कुल इग्नोर करो किसी भी स्टुएंट को जो भी इधर उधर की बाते करते हैं वाकि उनको कंट्रोल करना हमारा काम है कर लेंगे हम आप चिंदा ना करें बिल्कुल ठीक है आप बिल्कुल परिशान नहीं आप अप अपनी पढ़ाई पे धियान दे क्योंकि देखो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया हुआ धरती पे हरतरे के जीव पाये जाते हैं यहाँ पर और हर जीव की अपनी प्रकृती होती है कोई भी अपनी प्रकृती बदल नह ठीक है ढोत लोग पास बहुत खाली समय होता एंका दस्मी की पढ़ाईस प profan करनी होती है कोई वजयों कई वजह होती है बच्चों एससरह होते हैं, वह अगर पढ़ता है की अगर पढ़ा रहा हूं अँश्री में हमेशा आती है आपकी पड़ाई चल रही थे गली चलते है काई बिलकुल अपनी दिमागों को एक्तिवर रहना पड़ता है हम उससे भिड़ जाते हैं कि तुने मुझे भोका कैसे मैं तुझे देख लूँगा तु रुख तु रुख अभी मैं अपने साथियों को बुलाता हूं फिर तुझे बताता हूं तु रुख वो क्या समझेगा आपको पता अच्छी तरह उसका नेचर क्या है उसका नेचर है तो आप उसे बदलने के वज़ाए चुप चाप बच के निकलने की कोशिश करोगे दिल पे नहीं लोगे तो दिल पे ऐसी बातों को मत लिया करो ठीक है होते हैं ऐसे बच्चे जनरेशन से चीज चलिया रहे उनके जीन्स में यह चीज और वो चीज नहीं खतम होती एक साथ त समय लगता है अब चीज जीन्स में है जनरेशन में तो ऐसे कैसे संस्कारों से बच्चों पता है आप बनते हों कोई भी टीचर हो कैसा भी टीचर हो मान लो मैं बिलकुल बेकार पढ़ाता हूं मैं मान लो पढ़ाता ही नहीं यहां टाइम पास करता हूं यह मान लो फिर भी कुछ भी अगर आपको पढ़ा है तो कहीं न कहीं मैं आपके लिए टीचर हुआ अगर आपने मुझसे कुछ भी सीखा है न तो कहीं न कहीं मैं आपके लिए गुरू हुआ ठीक है और गुरू की रिस्पेक्ट क्या होती है गुरू की इजट क्या होती है यूपी के बच्चों से जादा कोई मुझे लगता समझता नहीं है आ जाँगा टॉपिक पर दीपक याद हो आ जाओंगा वह मैं बाकी बच्चों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं ताकि इन बातों पर जादा आकर्षित ना हो इन बातों से जादा मतलब इमोशनल ना हो ठीक है आप आपको मैं यही बात समझाना चाहरूं कि आप अपने टॉपिक पर ध्यान रखें जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप अपने टॉपिक भी ध्यान रखें दर बिल्कुल ना भटकें परिशान ना हो बिल्कुल इन बातों से ठीक है अच्छाई बुराई हमेशा से धर्तिप रही है और हमेशा रहेगी है और साथ सा चलती रहती है वो पैरलल अच्छाई हमेशा बुराई से बच की चलने की कोशिश करती है और जब बुराई ज्यादा हावी हो तो बस उसे खतम करने की कोशिश करती है लेकिन यहाँ पर आपक अपने कंट्रोल में हो अपना दिमाग अपने कंट्रोल में रखो आप बिल्कुल एक्टिवली समझ पाओगे पढ़ पाओगे ठीक है हाँ बिल्कुल शालूर आए इग्नोर इस थिंग्स ओके, so let's continue, यहाँ पर क्या पढ़ रहते हैं हमें पड़ा कि यह कॉन और यह कॉन दोनौं पीस टी की बराबर है यह क्यों बराबर है इसके दिया हुआ है और यह कैसे इसकी बराबर है क्यूकि इसके शमानतर है समांतर कैसे है? समांतर इस अनुपात की वज़े से प्रमे 6.2 की वज़े से तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कोण PQR कोण PRQ बराबर है तो हम यहाँ पर कह पाएंगे कि कोण PQR बराबर कोण PRQ ठीक है ये कौन से कोड है देखो कोड PQR और कोड PRQ ये वाले दोनों कोड है तो इसके हिसाफ से PQ बराबर PR हो जाएगा अब यहाँ पर हो जाएगा PQ बराबर PR और ये बराबर क्यों होगा वही ये बराबर क्यों होगा पी क्यों प्यार क्यों बराबर होगा आप जानते हैं वही साफ साफ यही तो लिखाए उपर क्यों बराबर होगा इसमें जानना वाली बात सम्मुख भुजाएं वही किसके समान कोडों के सम्मुख भुजाएं इसलिए यह दोनों बराबर हैं तो जब यह दो भुजाएं बराबर हो गई तो हम कहेज़में एंए क्योंकि अभी तक दो भुजाएं बराबर सिध्य हुई है ओ रीख यहां तक क्लियर इहां तक कोई डावट किसी को यहां तक कोई डाउट कोई समस्या यहां तक कोई डाउट किसी तरह की कोई दिक्कत किसी स्टुएंट को तो जल्दी से बताएं सम्मुख बोजा बिलकुल हेलो अंशू कि आई पेस अभी 6.1 का पूरा चैप्टर कहां खतम किया चैप्टर मतलब एक्सराइज कोश्चन करवा दूंगा मेंने थियूरम इसलिए इसलिए मैंने दूसर थियूरम भी आज करवाया है अगली क्लास में एक्सराइज भी आपको करवा दूंगा आप बिल्कुल चिंता ना करें है सर दिक्कत है सन्वी परजापती कब आये मैं इस चार बज़े नहीं होती थी कभी नहीं होती थी तीन बज़े होती थी राव लिया दो अब पुरानी जितनी वीडियों जाकर देखो सभी तीन बज़े या दो बज़े चली है दो बज़े थी दो बज़े कर दिया एक दिन क्लास खतम करते हैं आज की ठीक है मिलते हैं अगली क्लास में बच्चों और बच्चों जितने ही बच्चे हां जुड़ते हैं सभी संसकारों के साथ आएं अपने अच्छे संसकारों के साथ क्योंकि आपके संसकार आपके परिवार की पहचान होती है तो आपके संसकार किसी ऐसे बच्चों को जोड़ना जो बच्चा संसकारी ना हो क्योंकि संसकार पहली चीज है जो से सीखनी होती है जो उसका परिवार उसके पैरेंट्स सिखाकर उसे भेजते हैं अध्यापक के पास वह चीज अध्यापक से पहले उनके माता-पिता जो की बच्चों के पहले है दिया कोटे हैं उसक्राइब भीजते हैं ठीक है इसलिए हमारा मानना होता है कि अगर आपके अपके परिवार ने आपके पैरेंट्स ने अपको अच्छी चीज़ सीखाई उन殼ने बताए है कि टीचर क्या होता है सारगत overall फें सभी को बायर कल मिलते हैं अगली क्लासीं